Hello friends, welcome to my tet cless. Friends, आज हम देखेंगे सामाजिक विषय practice sat एक। अभी तक सामाजिक विषय के हमने कोई भी practice sat नहीं देखी, हालांकि भूगोल का इतिहास से जो रिलेटेड प्रश्न उत्तर उन्हें हम देख रहे थे। और यहाँ पे अब जो हम लेंगे वो सामाजिक विषय का पोर्शन जो होता है लगभग आपका सारे क्वेश्चन यहाँ पे उठेंगे। और ये हमारा सेट पहला सेट है। तो आइए स्टार्ट करते हैं प्रश्नों को, देखते हैं कि करके। यहाँ पे जो मैं प्रश्न है वो लगभग आपके साथ तीस प्रश्न है, तो हम तीसों प्रश्नों को एक एक करके देखते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। पहला प्रश्न देखिए यहाँ पे है, पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह है। तो आप जानते हो कि पृथ्वी का मात्र एक प्राकृतिक उपग्रह चंद्रमा है। अगला प्रश्न देखिए, अंतिम मुगल शासक बहादुर शाह जफर की मृत्यु कहाँ हुई थी? मुगल शासक में जो सबसे अंतिम शासक था वो तो बहादुर शाह जफर था और इसकी मृत्यु रंगून में हुई थी। अगला प्रश्न देखिए, शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? अभी हाल ही में बीता है, पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, जापान पर परमाणु बम कब गिराया गया था? तो आपको पता है जापान पर परमाणु बम 1945 में गया था, गिराया गया था। और यहाँ पे दो बम गिराए थे, नागासाकी और हिरोशिमा पे। अगर वहीं पे हिरोशिमा की हम बात करें तो 6 अगस्त को हिरोशिमा पर, पर गिराया गया था। उसी के तीन दिन बाद यानी कि 9 अगस्त को फिर नागासाकी पे परमाणु बम गिराया गया था। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है यहाँ पर भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर है? तो ये सतलुज नदी पर बनाया गया और ये कहाँ पर है? पंजाब प्रांत में है। अगला प्रश्न है कि भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन है? तो आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि कमल हमारा राष्ट्रीय पुष्प है। अगला प्रश्न है कि मेजर ध्यानचंद किस खेल से संबंधित है? तो मेजर ध्यानचंद आपके हॉकी से रिलेटेड है और इन्हीं के जन्मदिन को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है और वो किस दिन होता है? उनतीस अगस्त को होता है, उनतीस अगस्त। अगला प्रश्न देखिए, संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूएनओ की सुरक्षा परिषद, किसकी सुरक्षा परिषद में कितने सदस्य होते हैं? तो देखिए कुल पंद्रह सदस्य होते हैं, जिसमें से पांच स्थायी सदस्य होते हैं और दस आपके अस्थायी सदस्य होते हैं। तो इस तरह के प्रश्न में स्थायी को ही स्पेशल माना जाता है, जो अस्थायी होते हैं उनकी गिनती नहीं होती। तो यहाँ से आपका ऑप्शन उत्तर हो जाएगा पाँच। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न दिया है कि कौन सा सिंधु सभ्यता का स्थान अब पाकिस्तान में है? तो आप जानते हैं कि हड़प्पा संस्कृति है वो जो हमारी अभी सभ्यता पाकिस्तान में है। चौथ नामक कर किसके द्वारा लिया जाता था? तो चौथ जो था आपके मराठों द्वारा लिया जाता था। चौथ था क्या? ये कुल उपज का एक बटे चार यानी कि जितना होगा उसका एक बटे चार उनको कर के रूप में देना होता था। अगला प्रश्न है कि डिस्कवरी ऑफ इंडिया नामक पुस्तक किसने लिखी थी? तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया यानी कि भारत की खोज जवाहरलाल नेहरू ने लिखी थी। और कब लिखी थी? ये उन्नीस सौ चौवालीस में लिखी थी, जब वो अहमदनगर के जेल में बंद थे। और ये इंग्लिश भाषा में लिखी गई, बाद में इसे हिंदी में ट्रांस और बहुत सारी भाषाओं में भी ट्रांसलेट किया गया।
गुरुत्वाकर्षण की खोज किसने की थी? तो ये आप जानते हैं कि न्यूटन ने की थी और इसके पीछे था कि वो एक पेड़ के नीचे बैठे थे, उनके सर पे एक सेब आके गिरा, सेब के पेड़ के नीचे थे। अब वहाँ से उनको दिमाग में आया कि ये सेब मेरे ऊपर सर पे ही क्यों गिरा, कहीं इधर उधर भी गिर सकता था। यहीं से उन्होंने इस बात की खोज की कि जो ग्रेविटी है वो यानी कि गुरुत्वाकर्षण है वो हर चीज़ को अपनी तरफ खींचती है और यही कारण है कि कोई भी चीज़ जो ऊपर छोड़ी जाती है वह पुनः पृथ्वी पर आती है। अगला प्रश्न देखिए, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो प्रथम भारतीय रविन्द्रनाथ टैगोर थे और इन्हें नोबेल पुरस्कार कब दिया गया था? 1913 में दिया गया था और इनकी जो रचना थी गीतांजलि, गीतांजलि इसी रचना पर इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था। अगला प्रश्न है कि द्रोणाचार्य पुरस्कार किससे संबंधित है? तो द्रोणाचार्य जो पुरस्कार है वो खेल से संबंधित है और ये प्लेयर्स को दिया जाता है, साथ में इन प्लेयर्स के जो कोच होते हैं उनको भी ये द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाता है। अगला देखिए, खजुराहो स्थित है। खजुराहो आपका एमपी में है और ये मंदिरों के लिए बहुत ज़्यादा फेमस माना जाता है खजुराहो। अगला प्रश्न है कि प्लासी का युद्ध कब हुआ था? तो प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में हुआ था। ये ब्रिटिश कंपनी, जो ब्रिटिश भारतीय अंग्रेज थे उनके और सिराजुद्दौला जो बंगाल के नवाब थे उनके मध्य हुआ था, जिनमें सिराजुद्दौला को शिकस्त का मुंह देखना पड़ा था। आगे देखिए, अगला प्रश्न है कि रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। अगला प्रश्न देखिए, भारतीय मानक समय आधारित है। जो भारत का मानक समय, देखिए जो मानक समय तय होते हैं वो देशांतर रेखाओं से तय होते हैं और जो देश के मध्य से गुजरने वाली देशांतर रेखा होती है वही उस देश का मानक समय तय करते हैं। तो भारत के मध्य से जो गुजरती है वो साढ़े बयासी अंश पूर्वी देशांतर गुजरती है। इसे पढ़े तो बयासी अंश तीस मिनट पूर्वी जो देशांतर रेखा है वो भारत के मध्य से मिर्जापुर से गुजरती है और इसी से भारत का मानक समय तय होता है। अगला प्रश्न है कि कौन सा राज्य भारत के सबसे पूर्वी भाग पर स्थित है? यानी कि अगर हम भारत का नक्शा जब बनाते हैं तो इस कंडीशन, तो सबसे यहाँ पे जो राज्य है वो कौन सा है? तो वो अरुणाचल प्रदेश आता है और यही कारण है कि अरुण का आंचल अरुणाचल कहा जाता है उसे, क्योंकि सबसे पहले अरुण वहीं चमकता है, अरुण अर्थात सूर्य। अगला प्रश्न देखिए, राष्ट्रीय राजमार्ग यानी कि जो नेशनल हाईवे होती हैं वो किसे जोड़ती हैं? व्यापार केंद्रों और राज्य की जो राजधानियां होती हैं नेशनल हाईवे उन्हें जोड़ता है। अगला प्रश्न है, कौन सा शहर अंगूरों की पैदावार के लिए प्रसिद्ध है? तो वो नासिक है। नासिक में सबसे ज़्यादा अंगूर उपज उपजाए जाते हैं। अगला प्रश्न देखिए, बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो बिहार का जो शोक है वो कोसी नदी को कहा जाता है। और कोसी नदी का नाम कोसी क्यों है? क्योंकि एक कोस पर अपनी ये नदी अपना रास्ता टर्न कर लेती है, इसी कारण से इसे कोसी नाम दिया गया है। कोयना बांध स्थित है, तो कोयना बांध आपके महाराष्ट्र में है और ये कोयना नदी पर ही बनाया गया है। अगला प्रश्न देखिए, खरीफ की फसल काटी जाती है। खरीफ की फसल कौन सी होती है? जो बरसात में बोई जाती है। तो बरसात में बोने के बाद उसे काटेंगे कब? तो आपके नवंबर के प्रारंभ में, मतलब कोई फिक्स दिन नहीं होता, फसल है कोई आगे थोड़ी आगे पीछे हो जाती हैं, तो जो नवंबर का महीना होता है इसके प्रारंभ में ही जो खरीफ की फसलें उन्हें काट ली जाती हैं। अगला प्रश्न है कि हिमानी यानी कि ग्लेशियर बर्फ का एक विशाल पिंड है जो कहाँ पाए जाते हैं? जो ग्लेशियर हैं वो आपके हिमालय पर्वत के जो ऊंची श्रेणियां होती हैं वहाँ पर ये पाए जाते हैं। पाए क्या जाते हैं? जो चोटियाँ होती हैं पूरी तरह से बर्फ से ढकी होती है और इन्हें ही ग्लेशियर कहा जाता है। आगे देखिए, आगे दिया है कौन सी कायांतरित शैल है? कायांतरित जो अपनी काया में परिवर्तन कर देता है। संगमरमर है, आपका हीरा है, स्लेट है, ये सारी कौन सी चट्टानें हैं? ये आपकी कायांतरित चट्टानें हैं या फिर इन्हें रूपांतरित चट्टानें भी हम कह सकते हैं। शार्क का पूर्ण नाम है, यानी कि पूरा नाम क्या है इसको, ये तो शॉर्टकट है शार्क, इसका फुल नेम बताना है आपको। तो South Asian Association for Regional Cooperation किसका नाम है? शार्क का फुल फॉर्म है। आगे देखिए, भारत आने वाले सागरीय मार्ग की खोज किसने की थी? यानी कि अगर हम भारत आना था तो सागर के रास्ते, तो वो रास्ता किसने खोजा था? वो रास्ता तो वास्को डी गामा ने वो रास्ता खोजा था। अगला प्रश्न है कि मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। इस वक्त जो मुख्य चुनाव आयुक्त हैं वो सुनील अरोड़ा हैं और इनका जो कार्यकाल होता है वो छह वर्ष का होता है। आज की वीडियो का लास्ट प्रश्न देखिए, प्रश्न बहुत ही अच्छा है। दिया है कि ए मेरे वतन के लोगों, ये एक देशभक्ति गीत है, इस गाने को किसने लिखा है? तो जो प्रदीप जी हैं उन्होंने इस गाने को लिखा है। तो फ्रेंड्स यहाँ से देखिए आपके तीस प्रश्न कंप्लीट हुआ। आपको प्रश्न कैसे लगे एक बार हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और लगभग हमारे कुछ ही टॉपिक छूट रहे हैं, अब उन्हें कंप्लीट करेंगे और इस तरह से हमारे अभ्यास वाले प्रश्न अब चलते रहेंगे। तो फिलहाल के लिए केवल इतना, अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।